नमस्ते, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Sanjs Aasha में। आज हम क्रोशिया से ये कमल का फूल कैसे बनाना है वो देखेंगे, या फिर कमल कोएस्टर बोल दीजिए। इसको आप टेबल क्लॉथ कितना बड़ा करना है वैसे भी कर सकते हैं।
हमेशा की तरह हम स्लिप नॉट से शुरू करेंगे। स्लिप नॉट के बाद हम लोग तीन चेन क्रोशा के टाके बनाएंगे। तीन टाके होने पे जो पहला और आखिरी टाका है उसे स्लिप स्टिच से जोड़ लेंगे। तो ये देखिए मैंने ये स्लिप स्टिच बनाई है जोड़ने के लिए, और फिर एक चेन क्रोशा का टाका। ठीक है, अब देखिए वो पहला और आखिरी टाका जोड़ने की वजह से ना हमको एक बहुत छोटा सा एक गैप बीच में मिल तैयार हो जाता है, एक छोटा सा गोल सर्कल सा बीच में तैयार होता है। तो अब हर बार ये गोल के अंदर से हम नीडल को डालकर धागा खींचेंगे और एक डबल क्रोशा का टाका बनाएंगे। ये देखिए ऐसे। और ये जो खुला धागा है इसको प्लीज टाकों में मत लीजिएगा क्योंकि बाद में हम लोग इसे खींचेंगे। ठीक है, तो बीच में की गैप पूरी पैक हो जाती है। ठीक है, तो पहले नीडल पे धागा घुमा लेंगे हम लोग और फिर धागे नीडल को वो गोल के अंदर से डालते हुए धागा बाहर खींचेंगे और एक डबल क्रोशा का टाका बनाएंगे। ठीक है, तो ये जो प्रोसेस है ना ये हमको सेम फॉलो करते हुए बीस डबल क्रोशा के टाके बनाने हैं। ठीक है, नीडल धागे को नीडल के ऊपर घुमा लेना है, फिर नीडल को वो गोल के अंदर डाल के धागा बाहर खींचना है और एक डबल क्रोशा का टाका बनाना है। ऐसे बीस डबल क्रोशा के टाके बनाने। ये देखिए ये ऐसे दिखते हैं। ठीक है, फिर पहले और आखिरी टाके को हम लोग स्लिप स्टिच से जोड़ लेंगे। आप में से किसी को अगर डबल क्रोशा के टाकों का ट्यूटोरियल वीडियो देखना है, लिंक ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और हिंदी में नोट्स के साथ है। वो काफ़ी स्लो डेमोन्स्ट्रेशन है वो वीडियो में, तो आप रेफर कर सकते हैं। ठीक है, अब दूसरा राउंड शुरू करेंगे हम लोग। अब दूसरा राउंड जो है उसमें हम लोग जो हर टाके के पीछे का धागा है ना, पीछे के साइड का धागा, वही धागे का इस्तेमाल करते हुए हर टाके में दो डबल क्रोशा के टाके बनाएंगे। ठीक है, हर टाके में दो डबल क्रोशा के टाके बनाएंगे और सिर्फ पीछे, हर टाके के पीछे का धागा, ये देखिए हर टाके के पीछे का धागा इस्तेमाल करते हुए मैं हर टाके में दो डबल क्रोशा के टाके बना रही हूँ। बस पूरे राउंड में यही करना है हमको। और जब हम आखिरी टाके तक पहुंच जाते हैं तो पहले और आखिरी टाके को हम लोग स्लिप स्टिच से जोड़ लेंगे। मैं आपको ये राउंड पूरा करके दिखाती हूँ। ये देखिए ये ऐसे होगा। ठीक है, और फिर हमेशा की तरह पहले और आखिरी टाके को हम लोग स्लिप स्टिच से जोड़ लेंगे, तो जो हमारा राउंड है वो पूरा हो जाता है।
अब ये तीसरे राउंड में हम लोग हर एक टाके में दो डबल क्रोशा के टाके बनाएंगे, ठीक है। हर एक टाके में दो डबल क्रोशा के टाके और हर टाके के पीछे वाले धागे में बनाएंगे। पैटर्न एक ही है, हर एक टाके में दो डबल क्रोशा के टाके और हर टाके के पीछे वाले धागे में बनाना है, ठीक। और जब हम आखिरी टाके तक पहुंच जाते हैं तो पहले और आखिरी टाके को हम लोग स्लिप स्टिच से जोड़ लेंगे। तो जैसे हमारा राउंड पूरा हुआ। मैं आपको ना ये पूरा करके दिखाती हूँ। ये देखिए पूरा होने पे ये ऐसे दिखेगा, ठीक है। अब हम पहले और आखिरी टाके को स्लिप स्टिच से जोड़ लेंगे तो ये हमारा राउंड जो है वो पूरा हो जाता है। अब इसके बाद जो दो राउंड हम लोग बनाने वाले हैं उन पर ज़रा ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। अब हम लोग तीन चेन क्रोशा के टाकों की चेन बनाएंगे और एक टाके को छोड़ते हुए तीसरे टाके में हम लोग उसको स्लिप स्टिच से जोड़ लेंगे। फिर तीन चेन क्रोशा के टाकों की चेन बनाएंगे और एक टाका छोड़ते हुए तीसरे टाके में हम लोग वो स्लिप स्टिच से जोड़ लेंगे, ठीक है। बस यही करना है हमको, पर ये ध्यान रखिएगा इनमें हमारी पंखुड़ियाँ आएंगी कमल की, ठीक है। और ये वाला राउंड और इसके बाद का राउंड, इन दोनों राउंड पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा। तो जैसे आप इस डिज़ाइन को जितना मर्जी उतना बड़ा कर सकते हैं इसी पैटर्न, ये दो पैटर्न को फॉलो करते हुए, ठीक है। मैं आपको ये पूरा राउंड पूरा करके दिखाती हूँ। ये देखिए मैं, मैंने वो तीन तीन चेन क्रोशा के टाकों की चेन बना के पूरा राउंड पूरा किया है। अब देखिए हमने एक एक टाका छोड़ा है बीच में। अब हम लोग सिर्फ वो एक ही टाके में काम करने वाले हैं, लेकिन चेन के पीछे से करेंगे, ठीक है। हम लोग चेन के पीछे से हर एक टाके में चार डबल क्रोशा के टाके बनाते जाएंगे। याद रखिएगा हर एक टाके में चार डबल क्रोशा के टाके और चेन के पीछे से लेना है और वो एक ही टाके में बनाना है, ठीक। तो आ, मतलब स्टेप वन था कि ये तीन चेन क्रोशा के टाकों की चेन बनानी है, एक टाका छोड़ के उसको तीसरे टाके में जोड़ना है, ठीक है, स्लिप स्टिच से। और दूसरी स्टेप ये है कि जो टाका हमने छोड़ा है उसमें हम लोग चार डबल क्रोशा के टाके बनाएंगे। हर हर चेन के नीचे जो एक टाका छोड़ा है ना उसमें चार डबल क्रोशा के टाके बनाएंगे, ठीक। और ये हर एक टाके में वही करना है हमको, चार डबल क्रोशा के टाके बनाने हैं। आप अगर जितना भी बड़ा करना चाहे इसको, आप ये दो स्टेप्स फॉलो करते चले जाएंगे तो ये उतना बड़ा आपको आ, आपका टेबल क्लॉथ बनाने में मदद करेगा, ठीक है। और जैसे कि हम पहले और आखिरी टाके आखिरी टाके तक पहुंचते हैं तो पहले और आखिरी टाके को स्लिप स्टिच से जोड़ लेते हैं, ठीक है। मैं आपको ना पूरा करके दिखाती हूँ। बस चेन के पीछे से टाके लीजिए, इतना याद रखिए आप।
ये देखिए हमारा राउंड पूरा होने पे ऐसा दिखेगा। ठीक है, ये देखिए हमारी चेन जो है ये आगे आए हुए है, इसके ऊपर ना हमारी पंखुड़ियाँ आने वाली है। और वो जो चार टाके हमने लिए थे, वो जो एक टाका हमने छोड़ा था उसमें वो पीछे आए हुए हैं। ठीक है, आप ये दो राउंड्स को जितना करेंगे उतना बड़ा ये होते जाएगा। ठीक है, पहले और आखिरी टाके को हम लोग स्लिप स्टिच से जोड़ लेते हैं। ये देखिए ये जो ऊपर चेन आई हुई है सामने की तरफ, तो इस पे हमारी पंखुड़ियाँ बनेंगी। ठीक है, अब देखिए जो दो चेन एक टाके में जुड़े हुए हैं, अब वो टाके में नीडल डाल के हम धागा खींचेंगे और एक चेन क्रोशा का टाका बनाएंगे। अब हम पंखुड़ियाँ बनाने वाले हैं। ठीक है, ये देखिए इस तरह से एक चेन क्रोशा का टाका बनाएंगे। ठीक है,
अब चेन क्रोशा का टाका बनाने के बाद हम लोग उसी एक ही टाके में एक डबल क्रोशा का टाका बनाएंगे। ये देखिए एक डबल क्रोशा का टाका बनाएंगे, फिर एक चेन क्रोशा का टाका बनाएंगे और फिर से एक डबल क्रोशा का टाका उसी टाके में बनाएंगे। ये दूसरा डबल क्रोशा का टाका हुआ। इसके बाद हम लोग तीन चेन क्रोशा के टाके बनाएंगे, तीन। ये हुआ। अभी एक डबल क्रोशा के टाके को पकड़ के, मतलब उसके नीचे से नीडल को घुमाकर हम लोग ना ऐसे ग्यारह डबल क्रोशा के टाके बनाएंगे, लेकिन अधूरे टाके बनाएंगे। मतलब जो पूरा नहीं करेंगे टाका, जो आखिरी फंदा रहता है ना टाके का, वो हम नीडल पे छोड़ते चले जाएंगे। हर टाके का एक फंदा नीडल पे छोड़ते चले जाएंगे। तो एक फंदा तो पहले ही होता है हमारे नीडल पे, ठीक है, और फिर ग्यारह टाकों के ग्यारह फंदे, तो ऐसे आखिर में हमारे पास बारह फंदे नीडल पे होने चाहिए। ये देखिए एक ही बार मैंने धागा खींचा और ये आखिरी फंदे को छोड़ दिया नीडल पे, फिर से मैं अगला डबल क्रोशा का टाका बना रही हूँ। तो ऐसे ग्यारह बनाने हैं। तो जैसे आखिर में एंडिंग में हमारे पास जो है वो बारह फंदे नीडल पे रहते हैं। मैं आपको ये पूरा करके दिखाती हूँ।
ये देखिए मेरे ग्यारह फंदे पूरे हुए नीडल पे, ग्यारह सॉरी बारह फंदे, ठीक है। अब मैं नीडल पे धागे को घुमा लूंगी और पहले सिर्फ एक ही फंदे से धा, धागे को खींचूंगी और उसके बाद में नीडल पे धागा घुमा के हर बार मैं दो दो फंदों से खींचूंगी धागा, ठीक है। तो ये मैं आखिरी तक करने वाली हूँ, आखिरी टाके तक। देखिए नीडल पे धागा घुमा के दो दो फंदों से धागे खींचते चले जाना है आखिरी टाके तक। तो ये हमारे पंखुड़ी का आधा हिस्सा पूरा हुआ, ठीक है। हमारा कमल का जो पंखुड़ी है ना उसका आधा हिस्सा पूरा हुआ। अभी आ, हम लोग ये सामने के साइड से हम टाके ले रहे थे। अब जो दूसरा डबल क्रोशा का टाका है उसके पीछे के साइड से हम लोग अभी टाके लेंगे। नीडल आप उस हिसाब से एडजस्ट करते चले जाइए। बस वही प्रोसेस करना है जो हम लोगों ने पहले में किया ना आधा हिस्सा बनाने के लिए, वही करना है। बस हम पीछे के साइड से टाके लेते चले जा रहे हैं अभी, ठीक है। मैं आपको ये पूरा करके दिखाती हूँ। ये देखिए ये पूरा हुआ, देखिए कितना प्यारा लग रहा है। मतलब अभी तो काम पूरा भी नहीं हुआ, अभी से ये बहुत प्यारा लग रहा है। अभी हम इसे सीधा कर लेंगे क्योंकि हम उल्टे पीछे के साइड से टाके ले रहे थे ना आधे हिस्से में। अभी हम इसको सीधा कर लेंगे। अभी दो चेन क्रोशा के टाके बनाएंगे और पहले टाके में हम स्लिप स्टिच बनाएंगे। ये देखिए ये पहले टाके में मैंने स्लिप स्टिच बनाई। अब देखिए बॉर्डर की ये वाली जो साइड है, ठीक है, ये जो टेढ़े टेढ़े धागे दिख रहे हैं आपको, आसानी से दिख रहे होंगे, एकदम क्लियर दिख रहे हैं। हर एक धागे में हम लोग एक स्लिप स्टिच का टाका बनाएंगे। ये देखिए सब टेढ़े धागों में हम लोग एक स्लिप स्टिच का टाका बनाएंगे, हर एक धागे में एक टाका स्लिप स्टिच का। ये देखिए तो ऐसे मैं नीचे तक हर एक धागे में एक स्लिप स्टिच का टाका बनाते चले जाऊंगी। मैं आपको ना पूरा करके दिखाती हूँ।
ये देखिए कितना प्यारा दिख रहा है। ठीक है, हम आखिरी धा, धागे तक पहुंच ही गए हैं। ये और एक धागा बाकी है हमारा। ये अब आखिरी धागे में हम लोगों ने स्लिप स्टिच बनाई। ठीक है, अब ये जो आखिरी टाका है इसको हम लोग कहाँ जोड़ेंगे, जो अगला जॉइंट है ना, दो चेन का जो एक टाका है जिस जोड़ा हुआ, वो उस टाके में हम लोग स्लिप स्टिच बनाएंगे। देखिए दो चेन के बीच में जो एक टाका है, ठीक है, उस टाके में हम लोग इसको स्लिप स्टिच से जोड़ लेंगे। तो हमारी एक पंखुड़ी दो चेन पे आएगी, जो तीन तीन चेन क्रोशा के टाकों की चेन बनाई हुई है ना, तो एक पंखुड़ी हमारी वैसे दो चेन के ऊपर आ रही है। ठीक है, अब हम लोग क्या करेंगे, जो ये चेन है उसके हर एक धागे में, हर एक टाके में, माफ कीजिएगा, हर एक टाके में एक स्लिप स्टिच का टाका बनाएंगे। तो ऐसे तीन स्लिप स्टिच के टाके बनाएंगे हम लोग। ठीक, अब फिर से हम वो जॉइंट वाले टाके पे आ गए हैं, दो चेन के बीच वाला जो टाका है। अब उसमें फिर से पूरा प्रोसेस हमको दोहराना है, जैसे हमने पहली पंखुड़ी में स्टार्ट शुरू से आखिर तक किया था, वो पूरा प्रोसेस हमको वैसे ही दोहराना है। तो यही हमको पूरा राउंड में करना है। ठीक है, और मैंने आपको पहले ही बता दिया, मतलब ये तो हम लोग एक ही राउंड बनाएंगे, मैं आपको वैसे पूरा करके दिखाती हूँ और एक मैं आपको पंखुड़ी बना के दिखाऊंगी। ठीक है, आप देखिए ध्यान से। तो ये पंखुड़ियों का एक राउंड हो गया। ठीक, अब इसके बाद हम लोगों ने देखिए वो और एक राउंड लिया है, आ, वो बीच वाले टाके जो छोड़ दिए थे उसमें चार चार डबल क्रोशा के टाके बनाए हुए हैं। तो आपको उस पे और एक राउंड बनाना है, तो फिर से तीन चेन क्रोशा के टाको टा, टाके बना लीजिए, चेन बना लीजिए तीन चेन क्रोशा के टाकों की। ठीक है, और आपको और डिजाइन बड़ी करनी है तो जो बीच वाला टाका हम छोड़ते हैं उस पे चार डबल क्रोशा के टाके। तो बस वो दो ही प्रोसेस आपको दोहराते जाना है, तो आपकी डिजाइन आपको चाहिए उतनी बड़ी हो जाएगी। तो आपको चाहिए उतना बड़ा आप टेबल क्लॉथ वगैरह बना लोगे। ठीक है, ये देखिए मेरी दूसरी पंखुड़ी में कर रही हूँ, आप देखिए ध्यान से।
ये देखिए हमारी दो पंखुड़ियाँ पूरी हुई, क्या प्यारा लग रहा है ये। अभी मैं आपको ना पूरा करके दिखाती हूँ कैसे दिखेगा। ये देखिए मेरा एक राउंड पूरा हुआ, ठीक है। तो मैं ऐसे और एक राउंड बनाने वाली हूँ जो, अ, पीछे प्रोसेस पूरा सेम है, पूरा सेम। जो हम लोगों ने और एक राउंड लिया था ना वो चार चार, अ, डबल क्रोशा के टाकों का, वहां पे मैं और एक राउंड बनाऊंगी। उसके पहले अब देखिए हमारी जो पंखुड़िया है वो एक साइड से जुड़ी हुई है, एक साइड का आखिरी टाका जुड़ा हुआ है लेकिन एक साइड खुला है। तो हम क्या करेंगे, अभी एक पंखुड़ी के बीच का धागा है और अगले पंखुड़ी का आखिरी टाका, ये दोनों को हम स्लिप स्टिच से जोड़ेंगे। तो ये कैसे करेंगे हम लोग, ये देखिए ये यहाँ का बीच का धागा एक पैटर्न का और दूसरे पैटर्न का आखिरी टाका, इनको मैंने स्लिप स्टिच से जोड़ लिया, ठीक है। तो ये अभी दोनों साइड जुड़ गए हमारे। अभी फिर वो जो टेढ़े धागे हैं बॉर्डर पे, उन पे हर एक धागे में हम लोग एक स्लिप स्टिच बनाएंगे और मतलब हर एक बॉर्डर के टाके में हम लोग एक एक स्लिप स्टिच बनाते चले जाएंगे पूरे पंखुड़ी के बॉर्डर में, ठीक है। मैं पहले आपको ये स्लिप स्टिच का पूरा करके दिखाती हूँ।
ये देखिए पूरे स्लिप स्टिच हुए। अभी आखिरी टाके को वही जोड़ेंगे जहां वो पैटर्न हम लोगों ने जोड़ा हुआ था। ये देखिए बिल्कुल वही जोड़ना है, ठीक। अब क्या करेंगे हम लोग, ये देखिए अब ये जुड़ने के बाद जैसे फिक्स हो जाता है, वो ऐसे घूमता नहीं है ऊपर, डिजाइन खराब नहीं होती है। अब हम लोग 5 चेन क्रोशा के टाके बनाएंगे, ठीक है। और फिर पैटर्न के पीछ-, पीछे से जो बीच वाला धागा है ना, उसमें हम लोग एक स्लिप स्टिच से जोड़ लेंगे उसको। ये देखिए बीच वाले धागे से, धागे में एक स्लिप स्टिच बना के उसको जोड़ लेंगे, ठीक। और फिर अगले पैटर्न का आखिरी टाके को स्लिप स्टिच से जोड़ेंगे और फिर वही प्रोसेस स्लिप स्टिच बना के, अ, अगले, अ, इसमें जोड़ना है, मतलब सेम सेम प्रोसेस हमको पूरा फॉलो करना है, ठीक है। तो ये ऐसे एक राउंड पूरा होता है। मैं ऐसे और एक राउंड बना के दिखाऊंगी आपको, मैं 2 राउंड बना के दिखाऊंगी, आपकी मर्जी है, आप इसको चाहे उतना बड़ा कर सकते हैं। मैंने ऑलरेडी आपको प्रोसेस बता दिया है कैसे करना है। मैं आपको ना फाइनल पीस दिखाती हूँ कैसे दिखेगा। ये मेरा एक राउंड पूरा हुआ और ये देखिए जो हम लोगों ने और एक नहीं कि वो चार चार चेन क्रो-, अ, डबल क्रोशा के टाक-, टाके बनाए थे, वो बीच वाले टाके को जो छोड़ दिए थे उसमें, ठीक है। आपको बड़ा करना है और उस पर भी तीन तीन चेन क्रोशा की टाकों की चेन कर लीजिए। ये देखिए मैंने 2 राउंड बनाए हुए, ये मेरा फाइनल पीस है। तो जिन्होंने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किया उनको तो बहुत धन्यवाद, बहुत thank you. और जिन्होंने अभी तक नहीं किया है, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी प्लीज मेरे चैनल Sanjs Aasha को सब्सक्राइब कीजिए। मैं ऐसे बहुत सारी वीडियोस लेके आ रही हूँ, तो प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर कीजिए और subscribe Sanjs Aasha. Thank you.
Thanks for watching my video. Please like and subscribe. Thank you.